नमस्कार, स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ लता। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां गुंडा एक्ट को लेकर Yogi सरकार का बड़ा फैसला और अब डीसीपी भी लगा सकेंगे गुंडा एक्ट। जी हां, आपको बता दें कि दो जिलों के लिए Yogi कैबिनेट ने मंजूरी जारी कर दी है और साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें कि गुंडा एक्ट के तहत अब चौदह दिन की जो चौदह दिन के बजाय साठ दिन की पुलिस रिमांड कर दी जाएगी। जिस तरीके से लगातार Uttar Pradesh को उत्तम प्रदेश की ओर अग्रसर बनाते हुए Yogi सरकार का एक बड़ा फैसला, क्योंकि जिस तरीके से लगातार प्रदेश में अगर हम बात करें कानून व्यवस्था की, जिस तरीके से चरमा चरमराई हुई कानून व्यवस्था Yogi सरकार को मिली थी, लेकिन अब एक के बाद एक Yogi सरकार के फैसलों के बाद जो प्रदेश में कानून व्यवस्था को लेकर जो लगातार सुधार सामने देखने को मिल रहे हैं, इसी कड़ी में अब इसको और दुरुस्त चुरुस्त करते हुए Yogi सरकार ने बड़ा फैसला साफ तौर पर लिया है। आपको बताते चले, गुंडा एक्ट के तहत अपराधियों की आसानी से जमानत अब नहीं हो सकेगी और इसके अलावा अपराधियों की संपत्तियां भी जब्त की जाएंगी। साथ ही साथ आपको ये भी बताते चले कि गुंडा एक्ट के तहत जो अब तक पुलिस आरोपियों को चौदह दिन के बजाय अब अधिकतम साठ दिन के लिए रिमांड पर पुलिस जो है आरोपियों को ले सकती है। तो, तो बड़ी खबर क्यों जिस तरीके से लगातार Uttar Pradesh में कानून व्यवस्था की जो स्थिति है उसको सुधारने का काम Yogi सरकार लगातार कर रही है और इसी कड़ी में साफ तौर पर Uttar Pradesh की Yogi सरकार ने Lucknow व गौतम बुद्ध नगर में पुलिस कमिश्नरेट के लिए बड़ा फैसला लिया है। कैबिनेट बाई सर्कुलेशन के जरिए Uttar Pradesh गुंडा नियंत्रण विधेयक दो हज़ार इक्कीस को मंजूरी दे दी गई है और इसके तहत अब Lucknow और गौतम बुद्ध नगर पुलिस कमिश्नरेट में पुलिस उपायुक्त यानी कि डीसीपी भी अपराधियों के खिलाफ गुंडा एक्ट लागू कर पाएंगे। उनके पास भी वो अधिकार होगा कि वो बिना कमिश्नरेट के खुद अपने आधिकारिक तौर पर गुंडा एक्ट को लगा सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से लगातार कानून, जो जिस तरीके से लगातार अपराधियों में कानून का खौफ अब नहीं रह गया और इसी को देखते हुए लगातार Yogi सरकार जिस तरीके से विकास की ओर अग्रसर होते हुए उत्तम प्रदेश बनाने का जो उनका जुनून था, जो उनका मकसद था, उसको लगातार पुरजोर कोशिश कर रही है पूरा करने की। और इसी कड़ी में ये बड़ा फैसला Yogi सरकार का माना जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा था कि अब तक के पैसे पहले के शासनकाल में कैसे गुंडा राज और जंगल राज चलता था, कैसे महिलाएं खुद को असुरक्षित महसूस किया करती थी और कैसे जगह जगह पर लूट और हत्याओं की घटना लगातार सामने आती थी। और अब इसी पर शिकंजा कसने के लिए, इस पर लगाम लगाने के लिए Yogi सरकार ने सख्त से सख्त एक्शन लेते हुए एक और बड़ा एक्शन लिया है, जिसमें साफ तौर पर अब गुंडा एक्ट जो है वो डीसीपी खुद अपने अपने तरीके से लगा सकेंगे। और इसके अलावा आपको बताते चले कि गुंडा एक्ट का प्रावधान आखिर क्या है। विधेयक में मानव तस्करी, मनी लॉन्ड्रिंग, गोहत्या, बंधुआ मजदूरी और पशु तस्करी पर सख्ती से लगाम लगाने का प्रावधान गुंडा एक्ट में रखा गया है। और इसके अलावा जाली नोट, नकली दवाओं का व्यापार, अवैध हथियारों का निर्माण व व्यापार और अवैध खनन जैसे तमाम तरह के अपराध भी गुंडा एक्ट लगाने का प्रावधान है। तो जिस तरीके से लगातार हम देखते हैं कि Uttar Pradesh में इस तरह की गतिविधियां बेहद भारी मात्रा में होती हैं, तमाम तरह के जो डाकू हैं, डकैत हैं, जिनका निवास Uttar Pradesh में हम कह सकते हैं जो लगातार बेखौफ होकर घूम रहे हैं, अब उन पर लगाम लगाने के लिए Yogi सरकार की ओर से सख्ती बरती गई है। और इसके अलावा आपको ये भी बताते चले कि गुंडा एक्ट के तहत ऐसे अपराधियों की आसानी से जमानत नहीं हो सकेगी, अपराधियों की संपत्तियां भी जब्त कर ली जाएंगी। और इसके अलावा पुलिस अपराधी को 14 दिन के बजाय अधिकतम 60 दिन के लिए रिमांड पर ले सकते हैं, उनसे पूछताछ कर सकते हैं और उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई गुंडा एक्ट के तहत जो डीसीपी है अब वो भी कर सकते हैं। तो जिस तरीके से लगातार गौरतलब है कि Uttar Pradesh में बीते एक साल में पुलिस और बदमाशों को लेकर जिस तरीके के लगातार जो खबरें सामने आई, बेखौफ बदमाश किस तरीके से पुलिस पर हमलावर हो गए थे, इन सबको देखते हुए यह एक्ट लागू किया गया था और इसीलिए अब सख्ती बरतते हुए Yogi सरकार ने बड़ा ये फैसला लिया है। और जैसे कि पिछले एक साल में पुलिस और बदमाशों के बीच संघर्ष की कई घटनाएं सामने आई थी, हमने देखा था, फिर चाहे वो कानपुर का बिकारू कांड का मस-, मसला हो या फिर कोई अन्य जो कांड लगातार सामने आते हैं वो हो, जिसमें लगातार अपराधियों की ओर से पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग की गई थी और कई जवान को वीरगति इस पर प्राप्त हुई थी। और इस ऐसे ही अपराधियों पर नकेल कसने के लिए गुंडा एक्ट जो है इससे जुड़ा फैसला काफी अहम अब माना जा रहा है। और इसके अलावा आपको बताते चले Yogi सरकार ने कई अहम फैसले लिए हैं, लेकिन जिस तरीके से अब गुंडा एक्ट को लेकर जो ये प्रावधान है इसको लेकर जो Yogi सरकार ने बड़ा फैसला लिया है, इससे अब तमाम विपक्षी पार्टियों के भी होश उड़ चुके हैं, क्योंकि जिस तरीके से लगातार Yogi सरकार पहले दिन से ही ये कह चुकी है कि अब अपराधियों की खैर, अपराधियों की खैर नहीं है और जिसे भी अपराध करना है वो Uttar Pradesh में बाहर जाके अपराध करेगा और अगर Uttar Pradesh में अपराध करता है तो उसके पास सिर्फ दो ही जगह होगी, या तो जेल के अंदर और या राम राम सत्य। इस तरीके से साफ तौर पर Yogi सरकार ने अपराधियों को चेतावनी देते हुए साफ कर दिया था कि अपराधियों सुधर जाओ, नहीं तो तुम्हारी खैर नहीं। और इसी कड़ी में लगातार अब जो एक्शन एक के बाद एक Yogi सरकार लेती हुई दिखाई पड़ रही है, इसको लेकर चाहे हम बात करें अखिलेश यादव की, एसपी की, चाहे हम बात करें बीएसपी की, मायावती की, इनको बड़ा झटका लगा है, क्योंकि जिस तरीके से इनके साम्राज्य में कैसे गुंडों को, कैसे इन अपराधियों को जो शय मिली थी, हम सबने देखा था कैसे महिलाएं खुद को असुरक्षित महसूस करती थी और कैसे आए दिन जगह जगह पर हत्याएं, लूट की घटनाएं सामने आती थी। लेकिन अब जब वाकई 2017 के बाद से हमने जो नया Uttar Pradesh देखा और देखा कि कैसे Yogi सरकार ने एक के बाद एक एनकाउंटर जो करे, जो धरपकड़ लगातार अपराधियों की की गई, उसको लेकर भी साफ तौर पर यह जाहिर हो गया है कि लगातार Uttar Pradesh में कानून व्यवस्था की जो स्थिति है वो दिन प्रतिदिन सुधरती हुई दिखाई पड़ रही है। और इसी बीच अब सभी लोगों का ये भी कहना है कि अगली बार अगर वाकई एक बार फिर से विधानसभा चुनाव में Yogi सरकार अगर आती है तो वाकई Uttar Pradesh एक ऐसा उत्तम प्रदेश होगा जिसकी कल्पना कभी Uttar Pradesh वासियों ने नहीं की होगी। और यही वो वजह है जिसके कॉन्फिडेंस को लेकर, जिसके आत्मविश्वास को लेकर, जनता के भरोसे को लेकर एक के बाद एक Yogi आदित्यनाथ जो Uttar Pradesh के सीएम है, लगातार बेखौफ होकर कई ऐसे फैसले ले रहे हैं जो लगातार अपराधियों के लिए पूरी तरीके से सार्थक माने जा रहे हैं। तो जिस तरीके से Lucknow और गौतम बुद्ध नगर में साफ तौर पर अब डीसीपी को ये कार्रवाई करने का अधिकार दे दिया गया है, जिस तरह से हम बात करें Lucknow जो कि एक बड़ा क्षेत्र माना जाता है और गौतम बुद्ध नगर भी अपने आप में दिल्ली एनसीआर से जुड़ा हुआ एरिया है, जहां पर क्राइम की खबरें लगातार हम सुनते आए हैं। और यही वो रीजन है जिसकी वजह से Yogi सरकार ने ये बड़ा फैसला लिया है, क्योंकि जो इस क्षेत्र में जो लगातार जो तमाम जो लूट की, लगातार जो अपराधों की खबरें आती हैं, तो इन क्षेत्रों के डीसीपी को किसी भी एक्शन से पहले पुलिस कमिश्नरेट से आदेश लेना होता था और उसके बाद ही इसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाती थी। लेकिन अब लगातार जो बढ़ रहे अपराधों को देखते हुए Yogi सरकार ने साफ तौर पर डीसीपी के हाथ में कमान दे दी है। जिलों में Lucknow और गौतम बुद्ध नगर में जहां पर डीसीपी अब अपने हिसाब से गुंडा एक्ट लगा सकते हैं और उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई कर सकते हैं। और यही नहीं, आप गुंडा एक्ट के तहत जो 14 दिन की हिरासत में पुलिस रिमांड पर लेती थी अपराधियों को, उनके पास पूरा समय है कि वो अब अपराधियों को 60 दिनों तक अपनी हिरासत में रख सकती है और जैसे चाहे कड़े अंदाज में अपराधियों से पूछताछ कर सकती है। तो वाकई अब इस फैसले को लोग लगातार सराह रहे हैं। सोशल मीडिया पर लगातार लोग इसकी जमकर तारीफ करते हुए दिखाई भी पड़ रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से लंबे अरसे से Uttar Pradesh विकास की ओर अग्रसर था और विकास की ओर आगे बढ़ने को लगातार आस लगाए बैठा हुआ था, और इसी कड़ी में अब Yogi सरकार ने वाकई जो वादा किया था कि वो Uttar Pradesh को उत्तम प्रदेश बनाकर दिखाएंगे, और हम सब इसके साक्षी हैं कि कैसे अब एक नया प्रदेश उत्तम प्रदेश बनकर सबके सामने आया, जहां पर महिलाएं खुद को सुरक्षित समझती हैं, जहां पर अपराधियों पर तुरंत लगाम लगाई जाती है। वाकई Uttar Pradesh की अगर कल्पना किसी ने की थी तो वो Yogi सरकार ही थी जिसने वाकई अपना जो वादा किया उसको पूरा भी किया। और इन सबके बीच बड़ी बात जिस तरीके से लगातार तमाम विपक्षी पार्टी अब इस फैसले के बाद जो घबराहट में आ गई है, क्योंकि विधानसभा चुनाव अब नजदीक है, और जिस तरीके से हम जंगल राज की बात करें, गुंडा राज की बात करें, मायावती की बात करें, चाहे हम एसपी की बात करें, कैसे हमने देखा था कि उनके राज में किस तरीके से गुंडागर्दी लगातार पूरे प्रदेश में हावी थी और उसी की आड़ में लगातार वो अपने अपराधियों को सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक समझते हुए उनको पाल पोष रहे थे। लेकिन अब Yogi सरकार ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि कोई भी अपराधी जो है अगर वो Uttar Pradesh में रहकर अपराध करेगा तो उसकी शामत बिल्कुल ली जाएगी, उसकी खैर नहीं होगी। और इसी की बानगी साफ तौर पर हमने देखी कि वाकई Yogi सरकार ने बड़ा फैसला लिया, जिसको लेकर अब तमाम अखिलेश यादव चाहे मायावती की बात करें वो अब हक्के बक्के हो गए हैं, क्योंकि लगातार कानून व्यवस्था को लेकर कई सवाल उन्होंने कई बार Yogi सरकार पर खड़े भी किए हैं और उन्हें बात बात पर मुंह की भी खानी पड़ी, और जिसको लेकर लोगों ने भी जिस तरीके से एसपी और बीएसपी को नकारा था, क्योंकि हमने जैसे देखा था कि कैसे गेस्ट हाउस कांड में कैसे एसपी ने बीएसपी पर हमला किया था, लेकिन जब चुनाव की बात आई, जब सत्ता के लालच की बात आई, तो 2017 में कैसे गठबंधन कर कर हमने देखा था कि BJP को हराने के लिए जो बीएसपी और एसपी ने जो साजिश रची थी, इसका भी खुलासा साफ तौर पर हुआ। लेकिन चुनाव हारते ही दोनों ही पार्टियां अलग हो गई, दल बदलू हो गई और एक दूसरे के खिलाफ तमाम तरह के निशाने साधने लगी, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ उनका मकसद खुद की पार्टी को मजबूत करना, गुंडों को श्रेय देना था। और जिसकी यही बानगी थी कि अब Yogi सरकार ने 2017 में अपनी सरकार बनाकर ये साबित कर दिया कि जो Uttar Pradesh की लगातार जो प्रदेशवासी कल्पना कर रहे थे जिस Uttar Pradesh की, वो उन्होंने बनाकर दिखाया। और अब आने वाले चुनाव में भी 2022 में लगातार Yogi सरकार की जो सरकार बनेगी, जिसके बाद Uttar Pradesh वाकई एक ऐसे विकास की ओर अग्रसर होगा जिसकी कल्पना भी किसी ने नहीं की होगी। और इस पर आपकी क्या कुछ राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।